सुनीर डिम्पल जी आप जम्मु किश्मीर के जाने माने समाजिक कारे करता हैं और आप वोटर्स को क्या अपील करते हैं जो अभी चुनाब चल रहे हैं? देखें वोटर्स को लेकर के हमने काफी जागरु किया है वोटर्स को और प्रेरित भी किया है कि वे पार्लिमेंट के चुनाबों में भारी संख्या में भाग लें और इसी का ये नतीजा है कि आज जम्मु और डोडा सीट के ओपर भारी मगदार में वोटर्स निकल करके बाह राया है और हमने उनसे ये कहा है कि ये वोट जो है आपका एक भारत, नए भारत का मजबूट बनाने के लिए डाला जा रहा है आपसी भाईचारे को एकटा रखने के लिए ये वोट है अपने सुरकशावलों को देश को एक मजबूत बारत बनाने के लिए ये आपकी वोटी है और आप अपना वोट जो है अपने अधिकार बैरोजगारी को दूर करने के लिए हालाग को सुधारने के लिए गरीबी को दूर करने के लिए वेपारियों की माभो को ले करके गरीबी को हटाने के लिए अम्हहकाई को खत्म करने के लिए और पाकिस्तान अल्गातंकवादियों को अलगाववाद को मुहतोर जवाब देने के लिए आप एक मजबूत भारत का निर्मान करने जा रहे हैं और हमने लोगों को प्रेडित किया है कि वह ऐसे राजनीतिक दलों को वोट करे जो देश को एक रख सके मजबूत बनाए और तमाम धर्मों के लोगों को एकता चला सके अपने साथ और जो देश के हमारे जम्हो कश्मीर के हाला को ठीक करें बेरोजगारी को दूर करें और गरीबी को दूर करें और विशेश तोर पे जमू कश्मीर का जो विकास करें ऐसे राजनितिक दल कोई भी हो लेकिन सोच समझ करके समी को वोट करना चाहिए ताकि एक हम नए भारत का 2019 में एक मजबूत भारत का निर्वान करने जा रहे हैं और यही अपील हम तमाम वोटर को कर रहे हैं और यह कह रहे हैं कि अपारी संक्या में युवाओं को लोगों को की बाहर निकल करके वो डालने जरूर आए